जय हिंद दोस्तों, आज मैं ऐसे सब्जेक्ट पे चर्चा करने जा रहा हूं जो हर किसी के काम का है। आपको पता ही है कि मैं आम लोगों के विषय पे ही वीडियो बनाता हूं, आम आदमी के विषय पे जो हर आम आदमी, हर आम नागरिक के काम का हो। मेरा सब्जेक्ट ही कुछ ऐसा होता है जो हर आम नागरिक को फायदा पहुंचाए। बाकी जो खास लोग हैं, बड़े लोग हैं, बड़े बिजनेसमैन हैं, उन लोगों के लिए बहुत साधन है, बहुत उपलब्ध है हर चीज़। लेकिन जो आम आदमी होते हैं उन्हें हर जगह सलाह लेने के पैसे देने पड़ते हैं, कुछ जानकारी लेने के लिए पैसे देने होते हैं, और वो कहीं नहीं निकल पाते हैं, कहीं नहीं जा पाते हैं, तो उन्हें जानकारी कुछ चीज़ को हो नहीं पाती है, वो कभी-कभी मुसीबत में फंस जाते हैं। तो आज जो बता रहा हूँ वो सेविंग अकाउंट और करेंट अकाउंट की बात करूंगा। ये जो सेविंग अकाउंट पर कितना पैसे के लेन देन करेंगे तो आपको टैक्स लगेगा, कितने पैसे पे टैक्स फ्री है, टैक्स कैसे बचा सकते हैं, ये सारी जानकारी दूंगा। क्योंकि आम नागरिक को अभी पता नहीं है, पैसे कहीं से भी अकाउंट पे आ जाता है, दो लाख, चार लाख, पाँच लाख, दस लाख आ गया, या फिर साल में इतना लेन देन कर लेते हैं, उनको पता नहीं होता है। लेकिन पता चलेगा कि दो साल बाद, पाँच साल बाद, दस साल बाद इनकम टैक्स उसको नोटिस भेज दिया और उसे पता भी नहीं रहेगा कि क्या लेन देन हुआ, और वो मुसीबत में फंस सकता है। क्योंकि अभी सेविंग अकाउंट जो है, बचत खाता है, हर किसी के पास है बैंक में, चाहे वो जनधन खाता ही क्यों ना हो, लेकिन हर किसी के पास खाता है, लेकिन उसका टर्म कंडीशन उसे मालूम नहीं है कि कितना लेन देन करना चाहिए, कितना कैश करना चाहिए, कितना ऑनलाइन करना चाहिए। तो आज इसी सब्जेक्ट पे चर्चा करूंगा, पूरे वीडियो में आज यही सब्जेक्ट रहेगा और पूरा एक एक चीज विस्तार से बताऊंगा। आप पूरा वीडियो में बने रहेंगे, आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि पूरा वीडियो में बने रहेंगे। आज बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। बस जो वीडियो देख रहे हैं उसके नीचे लाइक का बटन है, आप लाइक कर दें। मन में कोई सवाल प्रश्न होगा तो हिचकिचाइएगा नहीं, सीधा कमेंट बॉक्स में आप लिखिएगा, उस टॉपिक पर भी वीडियो बनाऊंगा। जैसे ये वीडियो बना रहा हूं, ये भी किसी न किसी के टॉपिक पर है। आपको सीधा जानकारी दे दूं कि आपके पास सेविंग अकाउंट है, बचत खाता है, जिसमें आप पैसा जमा करते हैं, निकालते हैं बैंक में, तो उसमें होता क्या है कि वो टैक्स फ्री नहीं होता है। आप सोचते होंगे कि कुछ भी उस पर पैसा डालेंगे, कितना भी निकालेंगे और टैक्स नहीं लगेगा, तो ये आप गलत सोच रहे हैं। क्योंकि आम लोगों को तो इस बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, कुछ लोगों को जानकारी हो भी सकता है कि जो पैसा आप लेन देन करते हैं, चाहे वो आपका पैसा हो या फिर कहीं से पैसा आ रहा है, तो आप अपने अकाउंट पर कैश दो लाख रुपए से ज़्यादा जमा नहीं कर सकते। मतलब जो सेविंग अकाउंट है उस पर दो लाख रुपए से ज़्यादा कैश जमा नहीं कर सकते हैं। एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से यह नियम लागू हुआ है, जो बहुत सारे लोगों को पता नहीं है। मैं ऐसे बहुत लोगों को जानता हूं जो इनकम नहीं करते हैं, ज़्यादा बड़ा बिजनेस भी नहीं है, मजदूरी करते हैं, लेकिन उनके अकाउंट पर लेन देन हुआ दोस्तों द्वारा, रिश्तेदारों द्वारा, दूसरे के द्वारा, और उनका इनकम टैक्स का नोटिस दो साल बाद, तीन साल बाद, चार साल बाद आ गया और बहुत परेशानी में पड़ गए, पेनाल्टी तक उन्हें देना पड़ा। तो दो लाख से ज़्यादा एक बार में कैश आप जमा नहीं कर सकते, मतलब दो लाख से कम ही कर सकते हैं, दो लाख से ज्यादा नहीं कर सकते। पहले तो यह समझ लीजिए। दूसरा आप ये पूछेंगे कि साल में कितना कैश लेन देन कर सकते हैं, तो पूरे साल का लिमिट बता रहा हूं, पूरे साल का लिमिट बता दूं तो पूरे साल में तीन लाख रुपया कैश अपने अकाउंट पे जमा कर सकते हैं। चाहे वो एक बार आप तीन लाख रुपया रख दे या फिर दस हजार, बीस हजार, पचास हजार करके तीन लाख पूरा करे, तो कैश का लेन देन पूरे साल में मार्च टू मार्च जो फाइनेंशियल ईयर होता है, मार्च टू मार्च जोड़ा जाता है, तो साल में आप मात्र तीन लाख रुपया ही कैश लेन देन कर सकते हैं। अब रही बात कि कहीं से पैसा मंगा सकते हैं, कहीं से ट्रांसफ़र करा सकते हैं, तो उसका भी नियम बता देता हूँ कि अगर आप ट्रांसफ़र करा रहे हैं, किसी अकाउंट से आपके अकाउंट पे ट्रांसफ़र हो रहा है या फिर किसी यूपीआई से हो रहा है, यूपीआई आप जानते ही होंगे, फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे, किसी भी प्रकार का यूपीआई, उससे पैसा आ रहा है या फिर किसी भी प्रकार का ऑनलाइन पैसा आ रहा है, किसी कंपनी से आ रहा है, कहीं भी आ रहा है, तो ऑनलाइन जो पैसा उस पर आएगा, जो कैश आप जमा नहीं कर रहे हैं, ऑनलाइन आएगा, तो ऑनलाइन आप 10 लाख रुपया तक ट्रांजेक्शन कर सकते हैं साल का। साल का ऑनलाइन 10 लाख रुपया तक ट्रांजेक्शन कर सकते हैं सेविंग अकाउंट पर। 10 लाख रुपया से जैसे पचास हजार भी एक्स्ट्रा हो जाता है ट्रांजेक्शन सालाना, उससे ज़्यादा हो जाता है। ये नहीं कि एक बार 10 लाख की बात बोल रहा हूँ, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास करके जो लेन देन कर रहे हैं, अगर 10 लाख से ज़्यादा हो जा रहा है साल का, तो सीधा बैंक क्या करती है, वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को रिपोर्ट कर देती है कि भाई इस अकाउंट पे 10 लाख रुपए से ज़्यादा का लेन देन हुआ है। तो फिर इनकम टैक्स आपको ये नहीं है कि रिपोर्ट करेगी, कल होकर आपके पास नोटिस आ जाएगा और कल आपको जवाब देना पड़ेगा, ऐसा नहीं होता है। बैंक जब इनकम टैक्स को रिपोर्ट करेगी तो हो सकता है कि एक साल बाद, दो साल बाद, पाँच साल बाद आपको वहाँ से नोटिस करेगा, नोटिस भेजेगा और आपसे ये पूछेगा कि 2013 में या 2012 में या 2015 में जिस साल का, जिस ईयर का होगा ये, तो आपसे पूछा जाएगा कि इतना लेन देन आपने किया था, उस इनकम का सोर्स क्या है। आपको सोर्स बताना पड़ेगा, वो पैसा आपने लाया कहाँ से, कहाँ से इनकम किया था, और इनकम किया था तो इसका इनकम टैक्स आपने क्यों नहीं भरा। क्योंकि अभी नियम है कि पाँच लाख रुपया तक इनकम टैक्स फ्री है। आप साल का पाँच लाख रुपया तक कमाते हैं तो आपको टैक्स सरकार को नहीं देना पड़ेगा। लेकिन पाँच लाख रुपया से जैसे ज़्यादा कमाते हैं और उसका सोर्स नहीं बताते हैं इनकम का और खर्च नहीं बताते हैं, तो फिर आपको उस पैसे का टैक्स देना पड़ेगा। पाँच लाख रुपए से ऊपर का जो भी कमाई करेंगे, जैसे मान लिया जाए कि आपका साल का दस लाख रुपया इनकम है, तो पाँच लाख टैक्स फ्री है, आप अकाउंट पर रख दीजिए दस लाख रुपया, पाँच लाख टैक्स फ्री है, लेकिन ऊपर का जो पाँच लाख रुपया है उसका आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो आप सोचेंगे टैक्स बचाए कैसे, तो आप जैसे कि दस लाख रुपया इनकम है लेकिन आपका साल का खर्च छः लाख सात लाख रुपया है, आपके पास तीन लाख रुपया ही बचता है, तो फिर आपको कोई भी टैक्स नहीं देना। आप जब Income Tax Return File करेंगे तो वहाँ पे खर्च अपना बताएंगे, वहाँ पे खर्च मेंशन करेंगे कि बच्चों का फी है या फिर आपको इंश्योरेंस का प्रीमियम देना होता है, गाड़ी का लोन देना होता है, बहुत सारा घर का लोन है, ये सारा चीज़ आप बताएंगे, सोर्स बताएंगे अपना कि इतना खर्च भी है, इतना इनकम है। तो पाँच लाख से अंदर में अगर बचत आता है तो फिर आपको नहीं देना पड़ेगा इनकम टैक्स। और रिटर्न फाइल करेंगे तो जो टैक्स कटेगा भी, बाय the way कटा हुआ है पहले से टीडीएस वगैरह, तो आपको रिटर्न अकाउंट पे मिल जाएगा। अब कुछ लोगों ने यह भी सवाल किया था कि मेरे पास दो अकाउंट है, तीन अकाउंट है, चार अकाउंट है सेविंग अकाउंट, लेकिन सब पे अलग अलग अगर लेन देन करता हूँ तो कोई दिक्कत तो नहीं होगा, सब पे अलग अलग कर सकता हूँ। तो आपकी जानकारी के लिए बता दो कि आप कर सकते हैं, बैंक के नज़रों में नहीं भी आ सकते, एक बात बता रहा हूँ। लेकिन होता क्या है कि सब जगह आपका पैन नंबर डाला होता है, आधार नंबर दिया रहता है, सब जगह लिंक रहता है। लेकिन जब बैंक को डाउट होगा कभी, जब किसी एक अकाउंट पर बहुत ज़्यादा लेन देन हो जाएगा, डाउट होगा, अगर पैन नंबर से सर्च करेगा आईटीआर डिपार्टमेंट, किसी प्रकार का कंप्लेन होगा या बैंक द्वारा रिपोर्ट किया जाएगा, तो वहाँ सारा अकाउंट निकाल लिया जाता है उसके द्वारा, आईटीआर डिपार्टमेंट द्वारा सारा अकाउंट आपका सर्च कर लिया जाएगा पैन नंबर से, और वहाँ पता चल जाएगा कि सब अकाउंट पे अलग अलग लेन देन हो रहा है, फिर भी नोटिस आपको आएगा। बस सीधा समझ लीजिए कि आपके पास अगर दो अकाउंट भी है, तीन अकाउंट भी है, चार अकाउंट भी है, तो उसे एक अकाउंट ही मानिए।
अभी के समय में एक अकाउंट ही मानिए, क्योंकि आधार और पैन से आपका लिंक होता है अकाउंट। लोग रखते हैं दो अकाउंट, तीन अकाउंट, चार अकाउंट, और रखना भी चाहिए, रखना भी चाहिए। आपके पास दो तीन चार अकाउंट होना चाहिए, सब पे अलग अलग लेन देन कर सकते हैं। कुछ पर पैसा परमानेंट रख सकते हैं, कुछ पे लेन देन कर सकते हैं, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको पैसे का हिसाब देना पड़ेगा। अगर आईटीआर डिपार्टमेंट का अगर नोटिस आ जाता है तो आपको पैसा का सोर्स बताना पड़ेगा। ये जरूरी नहीं है, कभी कभी होता है कि आप पंद्रह लाख का भी लेन देन कर लिए दो तीन अकाउंट पर, बीस लाख का भी कर लिए, तो आईटीआर डिपार्टमेंट नोटिस नहीं करता है। इसलिए कि किसी पर आपने तीन लाख किया, किसी पर दो लाख किया, किसी अकाउंट पर पाँच लाख किया, आपके तीन चार अकाउंट है, तो बैंक रिपोर्ट नहीं करती है। लेकिन दस लाख जब पार कर जाता है, चाहे वो ऑनलाइन हो या फिर कैश हो, कैश में तो मैंने आपको बताया कि तीन लाख भी पार कर जाता है तो रिपोर्ट कर सकती है। ये नहीं कि करेगी ही करेगी, ऐसा कोई गारंटी नहीं है, लेकिन दस लाख पार होने पर तो करेगी ही करेगी, चाहे वो कैश हो चाहे ऑनलाइन हो। अब आगे आपको बता दूं कि कैश किसी से लेन देन कर रहे हैं, हाथों हाथ हाथों हाथ लेन देन कर रहे हैं, किसी को कर्ज दे रहे हैं, आप सोना खरीद रहे हैं, कोई सामान खरीद रहे हैं, तो इसके लिए बता दूं कि एक अप्रैल 2019 से ही लागू कर दिया गया। बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं है, बहुत लोगों को पता भी होगा कि दो लाख रुपया से कैश लेन देन ज़्यादा आप नहीं कर सकते। कोई सामान खरीद रहे हैं, चाहे गाड़ी खरीद रहे हैं, सोना खरीद रहे हैं, कुछ भी खरीद रहे हैं, तो आप दो लाख रुपया तक ही कैश लेन देन कर सकते हैं, किसी को दे सकते हैं या ले सकते हैं। लेकिन अगर कैश लेन देन दो लाख से ज़्यादा करते हैं और इसका कोई कंप्लेन होता है, कोई रिपोर्ट होता है, तो फिर आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट लेने वाला देने वाला दोनों पर जुर्माना करेगी, दोनों पर पेनल्टी होगा। इसीलिए कोई भी सामान खरीदे, कोई भी सामान खरीदे तो कोशिश करें कि दो लाख रुपए से ज़्यादा का लेन देन कैश में न करें। ऑनलाइन आप कर सकते हैं, जितना का भी लेन देन करना चाहे ऑनलाइन कर सकते हैं, फ़ोन पे से कर सकते हैं, गूगल पे से कर सकते हैं, जैसे यूपीआई मैंने बताया, या फिर अकाउंट से ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, चेक से भी कर सकते हैं। तो ऐसा बहुत सारा माध्यम है। फिर कैश की जरूरत ही क्या है, कैश करना नहीं। जब सरकार ने ऐसा नियम कर दिया है कि दो लाख रुपये से ज़्यादा कैश लेन देन कर नहीं सकते हैं, दो लाख रुपये से ज़्यादा कैश रख नहीं सकते हैं एक व्यक्ति के नाम पे, मतलब घर में कैश की बात बोल रहा हूँ, एक व्यक्ति के नाम पे दो लाख रुपया ही कैश रख सकते हैं घर में। अगर घर के पाँच सात सदस्य है तो दस लाख रुपया आराम से रख सकते हैं सभी के नाम पे अलग अलग, कि भाई उनका ये पैसा है, उनका इनकम का ये सोर्स है, उनका इनकम का ये सोर्स है, इस तरह इस हिसाब से आप दस लाख रुपया रख सकते हैं। अब कुछ लोगों का सवाल ये भी हो सकता है कि करेंट अकाउंट जो, जो चालू खाता जिसे कहते हैं, उस पर कितना लेन देन कर सकते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो करेंट अकाउंट होता है, चालू खाता होता है, वो किनका खाता खुलता है? जो व्यवसायी होते हैं, जो बिजनेसमैन होते हैं, चाहे उनका ट्रेड में रजिस्ट्रेशन होता है या फिर कहीं भी जहां वो बिजनेस कर रहे हैं लोकल अथॉरिटी में ही उसका रजिस्ट्रेशन रहता है, या फिर जीएसटी तो अभी कंपलसरी कर दिया गया, या जीएसटी रजिस्ट्रेशन होता है, या उद्यम आधार में रजिस्ट्रेशन होता है, किसी भी प्रकार का बिजनेसमैन के तौर पर उनका रजिस्ट्रेशन होता है, शॉपकीपर के तौर पर रजिस्ट्रेशन रहता है, दुकान के नाम से हो, बिजनेस के नाम से हो, उनका चालू खाता खुलता है, मतलब उनका करेंट अकाउंट खुलता है। तो आप समझ गए कि बिजनेसमैन का जब करेंट अकाउंट खुलता है तो उसका लेन देन का कोई लिमिट होना ही नहीं चाहिए और होता भी नहीं। उस पर दस लाख, बीस लाख, पचास लाख, एक करोड़ जितना भी हो ट्रांजैक्शन किया जा सकता है सालाना, कोई दिक्कत नहीं है, कोई लिमिट नहीं है। क्योंकि जैसे करेंट अकाउंट खुलता है उस पर बैंक का नज़र रहता ही है, क्योंकि आप लेन देन खूब करेंगे और आपको किसी भी हालात में आपको टैक्स देना ही है। अगर बिजनेस कर रहा है सर्विस टैक्स देना है, जीएसटी देना है आपको, इनकम कर रहे हैं तो इनकम टैक्स तो अलग मैंने बताया ही, वो आपको देना ही है। तो वो तो सारे तरह का टैक्स देते हैं, जो चालू खाता खोल रखे हो तो सारे तरह का टैक्स देते हैं, इसीलिए उसका कोई लिमिट नहीं होता है। कितना भी लेन देन कीजिए और साल में आप रिटर्न फाइल कीजिए और वहाँ पे बताइए कि मेरा ये इनकम है, इस बिजनेस से इतना इनकम का सोर्स है, उस हिसाब से वो रिटर्न फाइल करते हैं। अभी तो बड़े बड़े बिजनेसमैन हो या छोटे बिजनेसमैन हो, सभी ने जीएसटी करा रखा है, तो उन्हें तो कोई दिक्कत ही नहीं होती है। वो जो रिटर्न फाइल करते हैं फिर उन्हें वापस मिल जाता है, क्योंकि सरकार द्वारा बाईस लाख रुपया तक, सालाना बाईस लाख रुपया तक कोई भी बिजनेस पे कोई भी व्यवसाय कर रहा है तो उसमें टैक्स फ्री कर दिया गया है। जीएसटी कराने की जरूरत भी नहीं है आपको, जीएसटी कराने की जरूरत भी नहीं है। अगर जीएसटी आपने करा भी लिया, जीएसटी रजिस्ट्रेशन करा भी लिया है, चालू खाता आपने खोल भी लिया है और बाईस लाख से कम का आपका सालाना इनकम है, मतलब सालाना ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन की बात बोल रहा हूँ जिसे टर्न ओवर बोलते हैं, तो फिर आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होगा, जीएसटी नहीं देना होगा। एक बात और आपको बता दूं, मैं भूल गया था कि जो मैंने बताया कि दो लाख रुपए से ज़्यादा के कैश लेन देन नहीं कर सकते, तो ये गैर कानूनी है, गैर कानूनी है। तो अब क्या है कि अभी ज़मीन का खरीदारी बहुत लोग करते हैं, खरीदते हैं, बेचते हैं, तो उसमें ज़्यादातर लोग गैर कानूनी ढंग से कैश लेन देन करते हैं, क्योंकि होता क्या है कि जितना का प्रॉपर्टी होता है उससे कम ही जहाँ वहाँ सरकारी वैल्यू होता है, गवर्नमेंट वैल्यूएशन जो होता है प्रॉपर्टी का, जिसे सर्किल रेट कहा जाता है, तो कहीं भी ज़मीन का सर्किल रेट बहुत कम होता है। जैसे कहीं आप देखेंगे कि कोई ज़मीन है सौ गज है या फिर एक कट्ठा है, तो उस ज़मीन का कीमत अगर सर्किल रेट दो लाख रुपये है, दो लाख रुपये है, तो लोग वो ज़मीन को दस लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख, तीस लाख में बेचते हैं। अगर शहर का ज़मीन है तो करोड़ों में बिकता है, जबकि सर्किल रेट उसका दस लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख ही होता है। तो जो सर्किल रेट से ज़्यादा में ज़मीन बेचता है तो लोग टैक्स चुराने के लिए जब रजिस्ट्री होता है ज़मीन तो सर्किल रेट पर करा लेते हैं, उससे है कि उसको रजिस्ट्री का पैसा भी बचता है और यहाँ पर टैक्स का भी बचत हो जाता है, तो लोग कैश में लेन देन कर लेते हैं। लेकिन आपके जानकारी के लिए बता दो कि कैश लेन देन आप करते हैं और किसी प्रकार का आपका कोई रिपोर्ट करता है, कोई कंप्लेन करता है या फिर उस पर ऑब्जेक्शन करता है उस प्रॉपर्टी पर, तो फिर आपके सारा पैसा डूब जाएगा। टैक्स तो देना ही पड़ेगा, पेनाल्टी भी देना पड़ेगा और पैसे भी आपके जब्त होंगे। तो ये सब गलत है। अगर आप ज़मीन की खरीद बिक्री कर रहे हैं तो दो लाख तक कैश लेन देन करें, बाकी का पैसा आप ऑनलाइन ही करें, ऑनलाइन ही ट्रांजेक्शन करें, चेक के द्वारा करें, यूपीआई के द्वारा करें या फिर खाता में ले आप ट्रांजेक्शन करके, लेकिन आप कैश लेन देन ना करें। इससे होता क्या है कि आप जो जितने में ज़मीन बेच रहे हैं या खरीद रहे हैं पूरा पैसा वहाँ पे चढ़वाए, इससे कोई दिक्कत नहीं। सर्किल रेट किसी भी ज़मीन का कितना भी हो, कितना में भी आप खरीद बेच कर सकते हैं मार्केट रेट, इसके लिए कोई बंदिश नहीं। हाँ, जितना में खरीद बेच कर रहे हैं उतना का वहाँ टैक्स जमा करना पड़ता है ज़मीन का, इसीलिए लोग कम पैसा चढ़वा के चोरी करते हैं। लेकिन ज़मीन पर जब विवाद होता है, कभी किसी प्रकार का कभी केस हो जाता है, तो पैसा आपका वही मिलेगा जो आपका रजिस्ट्री में लिखा हुआ है। इसीलिए कम न चढ़वाए, जितना पैसा आप दे रहे हैं उतना पैसा आप चढ़वाए, सर्किल रेट ना चढ़वाए। सर्किल रेट में खरीद रहे हैं तभी सर्किल रेट चढ़वाए।
तो जितना पैसा दे रहा है उतना पैसा चढ़वाए, इससे क्या होता है, और कैश लेन देन ना करे, दो लाख ही कैश लेन देन करे। जब जुनून पैसा लेना है, सही पैसा लेना है, तो हम अकाउंट पे क्यों नहीं लेंगे। तो दोस्तों किसी भी प्रकार का और भी जानकारी कुछ चाहिए, कानून से संबंधित हो या फिर किसी कोर्ट कचहरी कोई विवाद से संबंधित आपको जानकारी चाहिए जिस पर वीडियो मैं बना सकूँ, तो आप टॉपिक मेरे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मैंने आपको बोला मेरे कमेंट बॉक्स में टॉपिक लिखे, उस टॉपिक पर भी इसी प्रकार से वीडियो बनाऊंगा, विस्तार से सारी जानकारी आपको देता रहूंगा। मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब कर ही रखा है, अगर नहीं कर रखा है पहले से तो कर लीजिए, अगर आपने कर रखा है तो इसके लिए कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ, आपका आभारी हूँ। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो आप ही के टॉपिक होगा, इसी प्रकार से जो आप लिखेंगे उसी पर वीडियो बनाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।